हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to EduBoosters. आज हम डिस्कस करेंगे Paramecium के binary fission के बारे में। और आप लोगों से एक अनुरोध है बेटा, जिसको ये binary fission का क्लास पढ़ना है ठीक है पढ़े, प्लस अगर जहाँ के सिलेबस में Paramecium है, यूग्लिना है, अमीबा है, एक बार हमको कमेंट बॉक्स में अपडेट कर दें, जिससे हम क्या करें कि आपको वीडियो प्रोवाइड कर सकें। क्योंकि बहुत से जगहों पे सिलेबस बहुत चेंज हुआ है, जिस वजह से हम कुछ क्लासेस दे पा रहे हैं, कुछ नहीं दे पा रहे हैं। जैसे Paramecium कहाँ है बच्चों में, जहाँ पे है वो बच्चे हमको कमेंट कर दे कि सर हमारे कॉलेज में चल रहा है, जैसे पूर्वांचल में है या नहीं है, या और कहीं है या नहीं है, वो हमको एक बार कमेंट बॉक्स में दे दे, जिससे हम उनको सारा क्लास प्रोवाइड करें। अभी हम सेल पे पूरा पढ़ा रहे हैं, ये विद्यापीठ में है, और बाकी अगर Paramecium जहाँ पे भी हो अगर पढ़ रहे हैं, आप लोगों को चाहिए आगे का क्लास सारा, तो हमको एक बार अपना सिलेबस अपडेट कर दें हमारे टेलीग्राम पे जाके, हम पूरा आपको लेक्चर देंगे। तो Paramecium binary fission की बात करें तो ड्यूरिंग फेवरेबल कंडीशन क्या होता है कि एक सिंपल सी बात ये जान लो कि यह एक प्रकार का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है कि दो गैमेट्स का मिलन होता है, आई I mean mean, दो एनिमल मिलते हैं आपस में, एक ही एक ही स्पेसीज, ध्यान देना, एक ही जाति के दो एनिमल मिलते हैं आपस में और उनके गैमेट्स मिलेंगे। गैमेट्स से क्या होगा कि फ्यूजन होगा और जाइगोट का फॉर्मेशन, फिर बच्चे बनेंगे। लेकिन binary fission एक ऐसी केस है, यानी Paramecium में हम यही देखेंगे कि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक स्टेप है, जहां पे एक एनिमल जो Paramecium है, इसके जितने बॉडी में पार्ट है सब के सब क्या होंगे, डिवाइड होंगे लॉन्गिट्यूडनली। लॉन्गिट्यूडनली का मतलब लंबवत, डिवाइड होंगे और बड़े बड़े हो के दोनों भागों में बढ़ जाएंगे। बटने के बाद दो डाटर पैरामीशिया का फॉर्मेशन कर देंगे। जरा पढ़ लेते हैं क्या है ड्यूरिंग फेवरेबल कंडीशन। ये कब होता है? जब इनको एक अनुकूलित वातावरण मिलता है, यानी कि बहुत अच्छा वातावरण जब इनको मिलता है, तो Paramecium क्या करता है, मल्टीप्लाइज, यानी अपनी संख्या बढ़ाने की कोशिश करता है बाय ट्रांसवर्स। ट्रांसवर्स एक होता है ट्रांसवर्स, एक होता है लॉन्गिट्यूडनल। ट्रांसवर्स का मतलब ये हुआ कि जैसे ये हो गया Paramecium, ये हुआ, इसको कुछ इस ढंग से काट दो तो ट्रांसवर्स हुआ। लेकिन अगर हम इसको इस ढंग से काटते तो लॉन्गिट्यूडनली होता, तो ऐसा नहीं होता। इसको कटते हैं कैसे, यानी ये अपनी बॉडी को कैसे डिवाइड करता है, ट्रांसवर्स डिवाइड करता है कुछ इस ढंग से। जैसे ये है तो इसको ट्रांसवर्स ऐसे ही होगा, जैसे इसको ऐसे खड़ा करने के बाद ट्रांसवर्स हम देखेंगे। हाँ, इसके जो भी बॉडी के पार्ट है, जैसे ये सब है, ये लॉन्गिट्यूडनली ऐसे ऐसे लंबे होंगे, बड़े होंगे, उसके बाद दो भागों में बटेंगे। तो ये चीज याद रखना। Binary fission, transverse binary fission, it stop feeding. उस समय क्या करते हैं, ये अपना भोजन लेना बंद कर देते हैं। एंड माइक्रोन्यूक्लियस, जो इसका माइक्रोन्यूक्लियस और मैक्रोन्यूक्लियस है, ये क्या करेंगे, थोड़ा डिवाइड होना शुरू कर देंगे, divide into two by mitosis. और ये किस द्वारा, माइटोसिस मतलब समान, समान होता है, समसूत्री विभाजन द्वारा ये विभाजित होने लगेंगे, division. And micronuclei move अपोजिट एंड, और ये क्या करेंगे, इधर और इधर की तरफ अपोजिट एंड पे जाना शुरू कर देंगे। ये बड़े वाले को बोलते हैं मैक्रोन्यूक्लियाई, मैक्रोट्यूबुल, सॉरी हमने मैक्रोट्यूबुल लिख दिया है, मैक्रोट्यूबुल नहीं मैक्रोन्यूक्लियाई। और यहाँ भी वही लिखे होंगे, हमको मालूम है, यहाँ भी वही चीज है न्यूक्लियाई, ठीक। तो यहाँ पे हम देखेंगे, और ये कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल जिसके द्वारा ये ऑस्मो रेगुलेशन करता है। देन बात आगे करेंगे द ऑल बॉडी पार्ट। यहाँ पे इसके बॉडी के दो बार हमने लिख दिया है ऑल बॉडी पार्ट, जो भी इसके बॉडी के पार्ट होंगे सब क्या होंगे, डिवाइड होना शुरू कर देंगे, दो भागों में बटना शुरू कर देंगे लॉन्गिट्यूडनली, इक्वल पार्ट, बराबर बराबर भागों में, इधर की तरफ इधर की तरफ दोनों तरफ देखो भाग रहे हैं ना, तो यहां भी चले आएंगे और यहां भी चले जाएंगे। Part and body finally divide into two part. और फाइनली क्या होता है, ये जो बॉडी है ये लास्ट में देखोगे दो भागों में बढ़ जाएगा। And then two daughter paramecium are formed, और उसके बाद क्या होगा, दो डाटर पैरामीशिया का निर्माण हो जाएगा। दिस फिनोमिनन, यानी यही जो पूरी प्रोसेस है, इज कॉल्ड binary fission. अभी हमने क्या बोला, ये पूरी Paramecium है, इसके बॉडी में क्या हुआ, ट्रांसवर्स, ऐसे ट्रांसवर्स सारी चीजें दोनों भागों में बट गई। बटने के बाद बॉडी दो भागों में टूट के अलग हो गया। आई मीन ये Paramecium, Paramecium को अगर हम खड़ा कर दे तो कुछ इस ढंग से दिखलाई देगा। इसके जितने भी पार्ट हैं वो ऊपर नीचे दोनों भागों में बटना शुरू कर देंगे। बटने के बाद पूरी बॉडी बीच में से डिवाइड होगी और डिवाइड होने के बाद कुछ इस ढंग से दो डाटर पैरामीशिया का फॉर्मेशन कर लेंगे। इसी को बोलते हैं binary fission. आई होप आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और क्लास समझ में आया होगा, और समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके जरूर बताइएगा, शेयर जरूर करिएगा। Thank you for watching my video.